आप सभी को हनुमान जयंती की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हनुमान जयंती का दिन है। हनुमान जयंती चैत्र मास के पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है। भगवान वानर के नाम से विख्यात बजरंग बली के जन्मदिन के रूप में हम इस दिन को मनाते हैं। माँ अंजना की कोख से हनुमान जी ने भगवान शिव के ग्यारहवें अवतार के रूप में जन्म लिया और उनके बारे में क्या कहें, उनके जैसा भक्त तो आज तक इस संसार में नहीं हुआ है। उन्हें अजय के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि उन्हें अजेयता का वरदान है। इसीलिए कहते हैं कि कलयुग में जो चिरंजीवी भगवान के रूप में है वो हनुमान जी भी यहाँ कलयुग में आज भी हमारे बीच में विद्यमान है। हनुमान जी भगवान श्री राम के अनन्य भक्त थे और उनके भक्तों की संख्या भी बहुत अधिक है। इसलिए हनुमान जयंती के दिन लोग हनुमान चालीसा, बजरंग बाण का पाठ करते हैं, हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर का चोला चढ़ाते हैं, हनुमान जी की पूजा आराधना करते हैं, सुंदरकांड का पाठ करते हैं। आज के दिन विशेष रूप से हनुमान जी को रोट का प्रसाद चढ़ाया जाता है। कई लोग सवामणि बोलकर हनुमान जी को सवामणि भी हनुमान जयंती के दिन चढ़ाते हैं, अर्पित करते हैं। हनुमान जी कष्टों को दूर करने वाले, भय से मुक्ति दिलाने वाले, ऊपरी बाधा से दूर करने वाले देव के रूप में जाने जाते हैं। यानी आज के दिन उनकी पूजा आराधना विशेष रूप से हमारे लिए फलदायी रहती है। तो आज के दिन जो मैंने आपको बोला, हनुमान जी को रोट चढ़ाए, बजरंग बाण और हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें और हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनको सिंदूर का चोला जरूर अर्पित करें। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। तो 23 अप्रैल मंगलवार का आज का दैनिक राशिफल मैं लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। तो विक्रम संवत 2081 प्रारंभ हो चुका है। चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि आज है, जो कि प्रातःकाल पाँच बज के अठारह मिनट तक रहेगी। उसके बाद प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। चित्रा नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दस बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद स्वाति नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज कन्या राशि में गोचर भ्रमण करेंगे और प्रातःकाल नौ बजकर उन्नीस मिनट पर कन्या से तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। वज्र योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा।
दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। आज मंगल का भी राशि परिवर्तन होने जा रहा है। वर्तमान में वे अपनी शत्रु राशि कुंभ में विराजमान थे और आज के दिन यानी 23 अप्रैल को वे अपनी अतिमित्र राशि मीन में प्रवेश करेंगे। और मंगल के भी आराध्य देव हैं हनुमान जी। इसीलिए हनुमान जयंती के दिन आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे विशेष उपाय लेकर आई हूं जो कि आपके कष्टों को दूर कर सके। तो इन उपायों को कर हनुमान जी की कृपा आप प्राप्त कर सकते हैं। परंतु इन उपायों को जानने के लिए आपको ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखना और सुनना पड़ेगा और वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहना पड़ेगा। अपनी राशि के अनुसार इन उपायों को जरूर अपनाएं ताकि हनुमान जी की कृपा सदैव आप पर बनी रहे। तो बिना कोई देर किए हुए शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन ना करें। आज के दिन जीवन साथी का पूरा साथ और समर्पण आपको देखने को मिलेगा। आपके कार्य फटाफट से और द्रुत गति से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन कोई बड़ी इच्छा आपकी पूर्ण हो जाएगी और व्यापार में कोई बड़ी योजना का क्रियान्वयन आप कर लेंगे। कोई बड़ा ऑर्डर भी आज के दिन आपको प्राप्त हो सकता है। हनुमान जी को मीठा पान जरूर चढ़ाएं और इसमें तंबाकू और सुपारी बिल्कुल भी न डालें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः थोड़ा सा ज्यादा ओवर थिंकिंग करना छोड़ दें। मानसिक समस्याएं अपने आप ही कम हो जाएगी। आज के दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस अगर बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपके कार्यों को सकारात्मक दिशा मिलेगी। मित्रों का दायरा बढ़ने वाला है, परंतु आपको मित्रों का चयन करते समय सावधानी रखनी होगी और अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। हनुमान मंदिर में लाल रंग का झंडा चढ़ाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी निर्णय लेने से बचें।
करियर को लेकर जो भी टेंशन चल रही थी वो समाप्त हो जाएगी। विद्यार्थी वर्ग को परीक्षा में अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। कोई डाउट्स है तो आपके टीचर्स उस डाउट को क्लियर कर देंगे। संतान से अच्छा लाभ आज के दिन आप प्राप्त करेंगे। हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आर्थिक पक्ष को ध्यान में रखकर आज अपने कार्यों को करने का प्रयास करें। किसी भी कार्य में आज के दिन जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। आज के दिन जितना धैर्य से आप अपने कार्यों को करेंगे उतना ही आपको अच्छी सफलता अपने कार्यों में देखने को मिलेगी। माँ का मॉरली सपोर्ट आज आपके साथ रहेगा। हनुमान जी की प्रतिमा के सामने बैठकर राम रक्षा स्त्रोत का पाठ जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन बहुत ही अच्छा आपके लिए रहेगा, भाग्यवर्धक रहेगा। आपके कार्य फटाफट से होते दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आपके भाई बहनों के साथ आपकी ट्यूनिंग बहुत ही बेहतर रहेगी और अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। राशि स्वामी सूर्य के साथ हनुमान जी की भी आज के दिन पूजा आराधना करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज के दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा, पैतृक संपत्ति संबंधी फैसलों का निपटारा हो जाएगा और वो भी आपके पक्ष में होगा। आज के दिन आपके घर के बड़े आपका सपोर्ट करेंगे और कोई विशेष कार्य में बड़ी सफलता मिलेगी। हनुमान जी को अनार का भोग लगाएं और किसी अन्य लाल फल का भोग भी लगा सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे किसी भी कार्य को ना करें। समझदारी से किए गए कार्यों का विशेष लाभ आज के दिन आप प्राप्त करेंगे। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें और कोई भी कार्य आज के दिन जल्दबाजी में ना करें। आपके घर के बड़ों की सलाह लेकर जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अधिक मिलेगी। हनुमान मंदिर के पुजारी को लाल वस्त्रों का दान करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आज के दिन लाभ तो अच्छा होगा, पर खर्च की स्थितियां भी बढ़ सकती है। अपने मन को थोड़ा सा संयमित रखें और खर्च की स्थितियों से बचें। आज के दिन अचानक धन लाभ के योग बनते हुए दिखाई देंगे और कोई भी कार्य आपका अधूरा नहीं रहेगा। आपके सुखों में वृद्धि होगी और आज के दिन प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ शुभ समाचार आपको प्राप्त होंगे। बंदरों को चने और मूंगफली जरूर खिलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियों को बढ़ाएगा। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आपका लेवल और सर्कल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे और आज आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ ग्यारह बार जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए कर्म प्रधान रहेगा। आपके काम फटाफट से होते दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए बहुत ही अच्छी और सौभाग्यपूर्ण रहेगी। पिता का सानिध्य मिलेगा। हनुमान के हनुमान जी के मंदिर में आज के दिन साफ सफाई जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन लेने से बचें। आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा। संतान से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। हायर एजुकेशन से जुड़े हुए छात्रों को कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। हनुमान जी को केवड़े का इत्र जरूर लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी निर्णय लेने से बचें। आज के दिन कोई भी रिस्की काम न करें। रुपए पैसों से संबंधित कार्यों पर किसी और पर भरोसा न करें। खुद खड़े रहकर ऐसे कार्यों को संपन्न करें। आज के दिन यात्रा करते समय भी सावधानी रखें। गुलाब के फूलों की माला हनुमान जी को जरूर चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा दो। तो ये है तेईस अप्रैल मंगलवार का दैनिक राशिफल।
अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।